तो गुड बॉर्निंग गाइस वेलकम बैक टू दे निव व्लॉग तो आज के इस व्लॉग की शुरुवात होने जा रही है मेरे थोड़े कमर के दर्द से तो कमर का दर्द तो अभी तक ठीक नहीं हुआ तो अभी मैं जा रहा हूँ सबसे पहले हॉस्पिटल हॉस्पिटल ज यह एक्सरे मशीन यहां पर एक्सरे पड़ते हैं एक्सरे डालने की मशीन यह प्लेट एक्सरे की यहां से प्रिंट और आता है यह पूरा सेट 10-15 लाक रुपे का है अभी मैं मेडिकल में बेठा हूँ यह आमारे खिरन भाई और यहां पर पेशन्ट आना शुरू हो गए सबसे पहले मेरे नमबर है तो अभी तो हुए 10-40 और सब सर को आने में अभी 20 मिनिट और 11 बजे आएंगे सब यारा से तीन को पीड़ी का टाइम होता है फिर ओटी का टाइम होता है तो देखते सर को बटाते है भई कि इसका पर्मनेंटी को इलाज कर दो भई अभी सा नहीं जाता यूदे बढ़ता जाए इससे अच्छा कि एक बार इलाज कर दे होस्पिटल से मैं वापस आ चुका हो घर पर डॉक्टर ने एक इंगिशन दिया था और यह गोली दी तो उन्होंने बोला है कि एमराई करा लो लेकिन मुझे तो आज निकलना है अलगर के लिए तो एमराई तो हो नहीं पाएगा आज तो उन्होंने का है कि जब नेक्स टा जाना पड़ेगा जगह का नाम है खोड़ा लेपड़ तो गाड़ी इधर पार्क करके यह देखो यह पूरा है खोड़ा लेपड़ आपको आगे जाका दिखाता हूं यह देखो तो तर्क मार्केट पूरी ऐसी है कि जाने सकता क्योंकि मेरी कमर की बज़ी बड़ी बैंड इसलिए मैं तो पीछे जो सीड़ी दिकरे ना वहाँ पर बैठूंगा मामी का इंतिजार करूंगा मामी गई है सब सामान लेने इस कच्राई कच्रा जाब देखो कच्राई कच्राई खंडर जैसा कर ऐसा लग रहा ह हमारी शॉपिंग हो चुकी है डन फिर से आ गया हूं मैं घर पर अभी थोड़ी देर के लिए करता हूं रेस्ट क्यूंकि कमर थोड़ी थोड़ी दुख रही है ज्यादा नहीं दुख रही लेकिन रेस्ट करूंगा तो ठीक हो जाएगी डॉक्टर ने का है तो थोड़ी द नजरे पूरे साथ-8 महीने बाद देखने मिलेंगे तो गाई यह हो चुके सबजी और यहां पर हमारी रोटी बन रही है तो गाईस खाना हो चुका है डन तो अभी करता हूं थोड़ी देर के लिए रेस्ट इस व्लोग के लिए इतना ही रखते हैं मैं मिलता हूं आप से न कि मैं कभी गया नहीं खाना खाने तो दर्शन से थाली शायद आर्डर कर लूँगा स्टेशन पर तो इस लोग के लिए इतना ही रखते गाईस मैं मिलता हूं आप से नेट्स वीडियो में तब तक के लिए जैशीरा